आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ऑनलाइन कक्षा में कक्षा द्वितीय के सभी भैयाओं का पर्यावरण के इस कक्षा में कालांश में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। पिछले अध्याय में हमने पर्यावरण प्रेरणा से संबंधित एक कविता को पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे अध्याय दो, सजीव एवं निर्जीव। भैया और बहनों, आप अपने आसपास में किन चीज़ों को देखते हैं? भैयाओं के उत्तर आए, पशु, पक्षी, मकान, सड़क, पर्वत, नदी, पेड़, पौधे, मनुष्य इत्यादि। अब बताइए कि इनमें से मनुष्य, पशु, पक्षी, मकान, सड़क, पर्वत, नदी, पेड़, पौधों में से जो श्वास लेते हैं वे कौन कौन से हैं? तो श्वास लेते हैं वो है मनुष्य, पशु, पक्षी, पेड़ और पौधे। सही उत्तर। और इनमें से ऐसे जो श्वास नहीं लेते हैं वे कौन कौन हैं? तो वे होंगे मकान, सड़क, पर्वत और नदी। तो दो प्रकार की वस्तुएँ हमने अभी देखी। ऐसी वस्तुएँ जो श्वास लेती है, ऐसी वस्तुएँ जो श्वास नहीं लेती है। तो इन दो प्रकार के आधार पर या दो चीज़ों को जो या हम यूँ कहें कि इन वस्तुओं को आकृति, आकार और लक्षणों के आधार पर दो भागों में बांट सकते हैं। एक है सजीव और दूसरा है निर्जीव। अब आपसे ये प्रश्न है कि ये जो सजीव जो हैं, उन सजीव वस्तुओं की क्या-क्या विशेषताएँ हैं? बहुत बढ़िया। पहली आपने बता दी कि सभी सजीव जो हैं वे श्वास लेते हैं। बहुत बढ़िया। मनुष्य भी सजीव है और वह भी श्वास लेता है। पेड़ पौधे और पशु पक्षी भी सजीव हैं और वे श्वास लेते हैं। बहुत अच्छा उत्तर आपका।
अब अगला मेरा प्रश्न है कि ये जो सजीव हैं, इनकी और क्या-क्या विशेषताएं हैं? भैया बहनों को नहीं ध्यान में है, कोई बात नहीं। आज हम सजीवों की कुछ अन्य विशेषताओं के बारे में चर्चा करेंगे। तो ये जो सजीव जो वस्तुएं हैं, इनकी कुछ विशेष प्रकार के विशेषताएं हैं, इनमें कुछ विशेष प्रकार के गुण हैं, कुछ विशेष प्रकार के लक्षण हैं, जिनके आधार पर हम इन्हें निर्जीव वस्तुओं से अलग करते हैं या कर सकते हैं। उसमें पहला जो था वो आपने बता दिया कि सभी सभी सजीव जो हैं वे श्वास लेते हैं। जब श्वास लेते हैं तो श्वास छोड़ते भी होंगे। तो भैया और बहनों बताएं कि ये जो सजीव हैं यह जब श्वास छोड़ते हैं तो कौन सी गैस को बाहर निकालते हैं? इसका उत्तर पता है किसी को? नहीं पता, कोई बात नहीं। ये जो सभी सजीव जो हैं वह श्वास छोड़ते समय कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालते हैं। तो भैया स्वाभाविक की बात है कि हम जब श्वास लेते हैं तो कौन सी गैस लेते हैं, या सभी सजीव जो हैं वह श्वास लेते समय कौन सी गैस का उपयोग करते हैं? तो भैया बहन बताइए। तो आपका उत्तर होगा ऑक्सीजन गैस। बहुत बढ़िया उत्तर आपका। लेकिन पेड़ पौधे ऐसे हैं जो कुछ समय के लिए इसका उलट काम भी करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस तो लेंगे और ऑक्सीजन को बाहर छोड़ेंगे, और अन्य समय में ऑक्सीजन गैस लेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को छोड़ेंगे। तो भैया और बहनों ये आपको ध्यान में आ गया। और भी कोई विशेषताएं हैं इन सजीवों की आपको ध्यान में आ रही है? नहीं आ रही है। चलिए मैं बताता हूँ आपको। ये जो सभी जो सजीव हैं ये जब ऑक्सीजन गैस लेते हैं तो वह अपने शरीर के कुछ विशेष अंग की सहायता से ही श्वास लेते हैं। ठीक है, तो ये जो मनुष्य हैं या कुछ जंतु है वह जब श्वास लेंगे तो उनका विशेष अंग होगा प्रभावित, जिसको हम कहेंगे फेफड़े। तो भैया और बहनों मनुष्य और कुछ जंतु जो हैं वह फेफड़ों के माध्यम से श्वास लेते हैं। क्या सभी सजीवों में फेफड़े होते हैं?
आपका क्या उत्तर होगा, हाँ या ना? उत्तर होगा ना। सही। सभी जो सजीव हैं उनमें फेफड़े नहीं होते हैं। तो कुछ सजीव ऐसे भी हैं जैसे पानी में रहने वाले जलीय जंतु, तो ये श्वास लेने के लिए जिस अंग का उपयोग करेंगे उसका नाम है गलफड़े। ठीक है भैया बहनों, जबकि जो मेंढक है जो दोनों जगह पर रह सकता है, कहाँ कहाँ रहता है भैया बहनों बताओ? हाँ, पानी में और जमीन पर। बहुत अच्छा उत्तर। तो ये जो मेंढक है यह श्वास लेने के लिए किस अंग का उपयोग करेंगे? तो इसका उत्तर होगा ये जो मेंढक है यह श्वास लेने के लिए अपनी नमी युक्त त्वचा का उपयोग करते हैं। बहुत बढ़िया बढ़िया, सही। अगला मैं प्रश्न पूछता हूँ, क्या जो पक्षी हैं वह अपनी श्वसन क्रिया कैसे करते हैं? क्या आपने इन पक्षियों को और गौर से देखा है? जैसे आपको मैं बताऊं कि जैसे ये पक्षी है, क्या नाम है इसका? कबूतर। सही उत्तर। इस कबूतर की यदि आपने चोंच को भली भांति देखा हो तो आपको ध्यान में आएगा कि इसकी चोंच के दोनों ओर कुछ छिद्र बने हुए हैं, छेद हैं, खड्डे हैं, जिन्हें विज्ञान की भाषा में छिद्र कहते हैं। यह कबूतर और इस कबूतर के जैसे अन्य जो पक्षी हैं वे इस चोंच में बने छिद्रों के माध्यम से श्वास लेते हैं और इन छिद्रों को एक विशेष नाम दिया है, उसका नाम है श्वास रंध्र। क्या कहेंगे? श्वास रंध्र। ठीक है। अब बताओ कि क्या पेड़ पौधे भी ऐसे ही छिद्रों से श्वास लेते हैं? तो उसका उत्तर होगा हाँ, इन पेड़ पौधों में भी छोटे छोटे रंध्र होते हैं जो श्वास में ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ते हैं। लेकिन जब पेड़ पौधे और भोजन बनाएंगे भगवान सूर्य की प्रकाश से, तो यह क्रिया उल्टी हो जाएगी, अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड गैस तो लेंगे और ऑक्सीजन को छोड़ेंगे।
ठीक है भैया बहनों, आज आपके पाठ में इतना ही। अब चलिए आपको बताते हैं कि आ, कक्षा कार्य और गृह कार्य। ठीक है भैया बहनों, ये जो जो तो था कि पेड़ पौधे हैं वो ऑक्सीजन कैसे लेते हैं और श्वास रंध्रों के बारे में था। आगे हम बढ़ेंगे तो हमारा पहला आएगा प्रश्न, कक्षा कार्य का पहला प्रश्न क्रमांक एक। वस्तुओं को लक्षणों के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? उत्तर होगा, वस्तुओं को लक्षणों के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, पहला सजीव और दूसरा निर्जीव। बिल्कुल सही उत्तर। यह आपको कक्षा कार्य में करना है। सुंदर लिखावट में अपनी कॉपी के अंदर पाठ का नाम लिखते हुए, आज की दिनांक लगाते हुए, तिथि लगाते हुए अपना काम शुरू करेंगे। सवाल नंबर दो, मनुष्य श्वास छोड़ते समय कौन सी गैस बाहर निकालते हैं? सामान्य उत्तर है इसका, मनुष्य श्वास छोड़ते समय और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकालते हैं। गृह कार्य का पहला प्रश्न देखो कि अपने गलफड़ों के द्वारा कौन सा जीव श्वास लेता है? तो हमने इस पार्ट में चर्चा की थी, ठीक है। दूसरा प्रश्न है कि रंध्र किसे कहते हैं? तो पेड़ पौधों वाले भाग में आया था कि रंध्र किसे कहते हैं। आप इनके उत्तर लिखेंगे बढ़िया से और सुंदर लिखावट में दोनों काम कर लेंगे। आज के पाठ में इतना ही। इस पाठ के साथ साथ में आपको इस वीडियो के साथ में आपको इसके लिंक के नीचे पीडीएफ फाइल भी साथ में भेजी जा रही है। उस पीडीएफ फाइल को आप खोलेंगे तो आपके सामने जो वीडियो न खुल करके पाठ खुलेगा, वह पाठ स्थिर रहेगा। उस पाठ को आप पढ़ भी सकते हैं, उसमें से आप प्रश्न भी देख सकते हैं, उसमें से उत्तर भी आप खोज सकते हैं। तो इस वीडियो के नीचे एक और लिंक है, उसको आप खोलोगे तो आपके सामने पीडीएफ फाइल, अर्थात जिस प्रकार की हमारी पुस्तक में जो पाठ होते हैं, जो पन्ने होते हैं, कैसे खुलते हैं, ऐसे ही वह भी आपके सामने एक पुस्तक की तरह वो पन्ने खुलेंगे। उनको आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और उसको प्रिंट भी आप कर सकते हैं। तो इसका उपयोग करते हुए आज के पाठ को बढ़िया सा और सुंदर सा उत्तर और करके आएंगे, याद करके आएंगे। अगली कक्षा में जब आप आएंगे तो मैं आपको आज के पढ़े हुए पाठ के कुछ प्रश्न पूछूंगा, तो याद करके आएंगे। धन्यवाद सभी भैयाओं को।